Hello students, in this video I am going to start next chapter, chapter number 7, fractions. तो स्टार्ट करते हैं फ्रैक्शन की गेट सेट गो एक्सरसाइज। ये जो चैप्टर नंबर सेवन फ्रैक्शन है, ये आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 85 पर है। ओके, ए है 85। इसमें देखो क्वेश्चन नंबर वन है। वन में आपको दिया है ए में टू और डिनोमिनेटर में दिया है फाइव। तो इसको हम क्या कहेंगे वो हमें यहाँ पर लिखना है। ओके, अगर ऐसे आपको दिया है तो इसको हम कहेंगे टू बाय फाइव या फिर इसको कहेंगे टू फिफ्थ। और बी में दिया है वन बाय थ्री। ओके, तो न्यूमरेटर में है वन और डिनोमिनेटर में है थ्री, तो इसको कहेंगे वन थर्ड। अब सी में देखो, सी में क्या है टू और डिनोमिनेटर में है फोर। ओके, ऊपर जो होगा इसको हम कहेंगे न्यूमरेटर और नीचे जो होगा इसे कहेंगे डिनोमिनेटर। तो न्यूमरेटर में टू और डिनोमिनेटर में फोर है तो इसे हम कहेंगे टू फोर्थ। तो यहाँ पर लिखेंगे ये हो जाएगा टू फोर्थ, ये हो जाएगा वन थर्ड और ये हो जाएगा टू फिफ्थ। तो ये हो गया क्वेश्चन वन। अब करते हैं question number two. Write the numerator and denominator of of the following fraction. तो यहाँ पर जो दिया है ये फ्रैक्शन है, इसका हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर लिखना है यहाँ पर। तो ए में देखो क्या है, ऊपर है थ्री और नीचे है सेवन। तो जो ऊपर होगा इसको हम कहेंगे न्यूमरेटर और नीचे जो होगा इसे हम कहेंगे डिनोमिनेटर। तो यहाँ पर एन हो जाएगा, एन यानी कि न्यूमरेटर, ये हो जाएगा थ्री और डिनोमिनेटर हो जाएगा सेवन। सिमिलरली बी में न्यूमरेटर क्या हो जाएगा नाइन और डिनोमिनेटर हो जाएगा टेन। अब सी करते हैं, सी में न्यूमरेटर हो जाएगा फाइव और डिनोमिनेटर हो जाएगा नाइन। ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू। अब करते हैं question number three. In a fraction the number written above the horizontal line is called.
यहाँ पर है ब्लैंक, तो इसमें क्या करना है, देखो कोई फ्रैक्शन होगा, in a fraction the number written above the horizontal line. तो यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, देखो ये फ्रैक्शन है, इसमें जो हॉरिजॉन्टल लाइन के अबव जो नंबर होगा इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे न्यूमरेटर। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा, देखो यहाँ पर है above the horizontal line is called numerator, तो यहाँ पर हो जाएगा न्यूमरेटर। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखो, द फिर है blank shows the number of equal part the whole has been divide into. तो यहाँ पर क्या करना है, देखो नंबर जो है ओके, इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड किया है, कितने इक्वल पार्ट में, वो हमें कहाँ से पता चलेगा, उसके डिनोमिनेटर में। देखो यहाँ पर फ्रैक्शन है, तो यहाँ पर फाइव डिवाइडेड बाय नाइन है, इसे कहेंगे फाइव नाइन्थ या फिर फाइव बाय नाइन्थ। तो यहाँ पर जो नंबर गिवन है फाइव, ये डिवाइड होगा नाइन पार्ट में, तो क्या शो करेगा कि फाइव जो है नाइन पार्ट में डिवाइड है इसका डिनोमिनेटर। तो जितना डिनोमिनेटर होगा, यहाँ पर नाइन है, यहाँ पर सेवन है, उतने पार्ट में न्यूमरेटर डिवाइड होगा। तो यहाँ पर होगा the denominator shows the number of equal part the whole has been divide into. Okay, तो ये हो गया फोर। अब करते हैं question number five, blank express the value of a fraction number. तो यहाँ पर जो फ्रैक्शन होगा नंबर, ओके, फ्रैक्शन होगा, इसमें कौन एक्सप्रेस करेगा वैल्यू ऑफ फ्रैक्शन नंबर की, ओके, इसकी जो वैल्यू होगी वो इसमें से कौन एक्सप्रेस करेगा, तो इसका जो न्यूमरेटर होगा वही ये जो पूरा फ्रैक्शन है इसकी वैल्यू को एक्सप्रेस करेगा। ओके, तो इस फ्रैक्शन नंबर का जो न्यूमरेटर है तो एक्सप्रेस करेगा इसकी वैल्यू को। तो यहाँ पर हो जाएगा numerator express the value of the fractional number. तो क्वेश्चन फाइव का आंसर हो जाएगा न्यूमरेटर। अब करते हैं question number six, write the fraction for the part mention in the question. तो हमें यहाँ पर क्या करना है, फ्रैक्शन लिखना है, जो भी पार्ट इसमें मेंशन किया है, यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया है ए बी सी, उसमें से हमें इसका फ्रैक्शन लिखना है। तो देखो ये मैं दिया है Jyoti ate three toffees out of five toffees, what fraction of toffees did she eat. तो यहाँ पर क्या करना है, हमें फ्रैक्शन लिखना है किसका, toffee did she eat. Okay, तो जो टॉफी उसने ईट की है, किसने, ज्योति ने, ज्योति ने जो टॉफी ईट की है उसका फ्रैक्शन क्या होगा, उसने आउट ऑफ फाइव ईट की है थ्री, तो इसका फ्रैक्शन हो जाएगा थ्री ईट की है कितने में से? फाइव में से। तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री बाय फाइव। ओके, एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। Jyoti ate three toffees out of five, तो इसका फ्रैक्शन हो जाएगा ईट का। ओके, कितनी ईट की है? थ्री ईट की है, तो यहाँ पर हो जाएगा three by five. Okay, out of five eat की है तो फाइव में से थ्री को ईट किया है। अगर यहाँ पर ऐसा होता, what fraction of toffees didn't she eat, कितनी टॉफी उसने नहीं खाई है, तो यहाँ पर क्या हो जाता? देखो थ्री तो खाई है उसने, टू नहीं खाई होगी, तो यहाँ पर हो जाएगा टू बाई फाइव। अगर ऐसा होता कि उसने कितनी ट्रॉफी नहीं खाई है तो ये हो जाएगा टू बाई फाइव। अगर ऐसा होगा कि कितनी खाई है उसका फ्रैक्शन लिखना होगा तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री बाई फाइव। ओके, तो ये हो गया ए। अब बी देखो, A rickshaw puller spent half of his earning on his children. He earns 40 rupees a day. What fraction of money does he spend on his children? तो देखो जो रिक्शा पुलर है वो अपनी हाफ अर्निंग, ओके, जो उसकी अर्निंग होगी कितनी है देखो फोर्टी रुपीज पर डे, उसमें से हाफ अर्निंग अपने चिल्ड्रन पर स्पेंड करता है। तो हमें ये फ्रैक्शन में लिखना है। ओके, तो क्या हो जाएगा देखो, यहाँ पर लिखता हूँ इसको, यहाँ पर फोर्टी रुपीज अर्न करता है पर डे, तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, ट्वेंटी रुपीज हो जाएगा। तो हमें किसका फ्रैक्शन लिखना है देखो, what fraction of money does he spend on his children, तो उसकी चिल्ड्रन पर वो कितना स्पेंड करता है उसका फ्रैक्शन हमें लिखना है। तो देखो चिल्ड्रन पर ट्वेंटी स्पेंड करेगा, इसका हाफ हो जाएगा ट्वेंटी रुपीज, तो ट्वेंटी रुपीज स्पेंड करता है आउट ऑफ कितने में से, फोर्टी रुपीज में से, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी, तो इसका फ्रैक्शन हो जाएगा ट्वेंटी बाई फोर्टी। और इसे हम सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। देखो ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी हो जाएगा, तो ऐसे ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, तो ये हो जाएगा वन बाय टू। ऐसे डिवाइड भी कर सकते हैं। ओके, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, तो ये हो जाएगा वन बाय टू, तो इसका फ्रैक्शन होगा one by two, one by two भी कह सकते हैं या फिर ट्वेंटी बाय फोर्टी। तो ये हो गया बी। अब करते हैं C. A rose garden has 200 rose plants, out of which 40 plants bear white rose.
What fraction of white rose plant are there in the garden? तो यहाँ पर क्या करना है, फ्रैक्शन फाइंड करना है white rose, white rose plant का। ओके, गार्डन में व्हाइट रोज प्लांट कितना है आउट ऑफ 200 रोज। तो क्या हो जाएगा इसका, देखो 40 जो है प्लांट ये बियर व्हाइट रोज है आउट ऑफ 200 रोज। तो क्या हो जाएगा 40 आउट ऑफ 200। तो इसका फ्रैक्शन हो जाएगा 40 बाई 200। और इसे हम कैंसिल आउट भी कर सकते हैं। देखो एक जीरो और यहाँ पर भी जीरो और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो इसका आंसर हो जाएगा वन बाय फाइव। ओके, इसको हम के वन बाय फाइव भी कह सकते हैं या फिर फोर्टी बाई टू हंड्रेड भी कह सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा सी। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक फ्रैक्शंस। ये जो टॉपिक है ये आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 86 पर है। देखो इसमें क्या दिया है, फ्रैक्शन हम किसको कहेंगे। ओके, फ्रैक्शन जो होगा वो नंबर होगा। तो नंबर को हम फ्रैक्शन फॉर्म में कैसे लिखेंगे, फ्रैक्शन फॉर्म में नंबर कैसे होंगे, और इसमें दिया है देखो फर्स्ट दिया है होल नंबर। तो होल किसको कहेंगे, होल यानी पूरा नंबर। तो देखो मान लो कि ये आप, ये पूरा पिज्जा है आपके पास। अगर पूरा पिज्जा है तो इसे हम कहेंगे वन होल पिज्जा, तो ये हो जाएगा वन। अब आपके पास ये जो पिज्जा है इसको हाफ में डिवाइड किया है तो इसको कहेंगे हाफ पिज्जा। तो ऊपर का जो पार्ट है ये भी हो जाएगा हाफ, यानी वन बाई टू कहेंगे इसको। ओके, वन होल नंबर को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है। ओके, वन होल पिज्जा को, तो यहाँ पर ऊपर का जो पार्ट है इसको भी वन बाई टू कहेंगे और नीचे जो है ये भी हो जाएगा one half. Okay, one whole pizza को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है तो ईच पार्ट हो जाएगा one half and one half. फिर नेक्स्ट है, देखो यहाँ पर वन पिज्जा को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है तो देखो ईच पार्ट हो जाएगा one third, one third and one third. Okay, similarly यहाँ पर देखो, यहाँ पर पिज्जा को फोर पार्ट में डिवाइड किया है तो ईच पार्ट हो जाएगा one fourth, one fourth, one fourth and one fourth. तो जो वन फोर्थ है, ओके, इतने पार्ट को हम कहेंगे क्वार्टर पार्ट भी कह सकते हैं। देखो हमने टाइम में पढ़ा था, इतना जो पार्ट होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट इसको हम कहेंगे वन फोर्थ या फिर क्वार्टर पार्ट। तो ये इसको हम कहेंगे वन फोर्थ, ये हो जाएगा हमारा फ्रैक्शन नंबर। यहाँ पर हो जाएगा वन थर्ड जो है, ये हो जाएगा फ्रैक्शन, और इसको कहेंगे वन हाफ, ये भी हो जाएगा हमारा फ्रैक्शन नंबर। ओके, तो ये हो गया हमारा whole number, one third, half and one fourth. अब नेक्स्ट दिया है reading and writing fraction. Fraction को हम कैसे रीड करेंगे और राइट करेंगे, वो यहाँ पर दिया है। यहाँ पर आपको स्क्वायर दिया है, five square, out of five square यहाँ पर टू स्क्वायर है और शेडेड किया है, देखो शेडेड है, ओके, डार्क है, तो इसको कहेंगे शेडेड पार्ट। तो फाइव में से टू शेडेड पार्ट है, तो देखो यहाँ पर है टोटल पार्ट हो गया फाइव और शेडेड पार्ट कितने हैं टू, तो इसको हम कहेंगे टू बाय फाइव या फिर इसको कहेंगे टू फिफ्थ। तो देखो जो शेडेड पार्ट है ऊपर है, कितना शेडेड है, टू पार्ट शेडेड है आउट ऑफ फाइव, तो इसको कहेंगे टू फिफ्थ। ओके, इसको नंबर में ऐसे लिखना है और वर्ड्स में ऐसे लिखना है टू फिफ्थ। ओके, इसको कहेंगे टू फिफ्थ is shaded. तो ये हो गया। अब यहाँ पर देखो एट स्क्वायर है, इसमें से जो थ्री है वो शेडेड पार्ट है, तो इसमें शेडेड पार्ट क्या हो जाएगा थ्री आउट ऑफ एट। इसको क्या रीड करेंगे थ्री एट। देखो यहाँ पर है थ्री एट, ऐसे वर्ड में लिखना है और ऐसे रीड करना है और ऐसे नंबर में लिखना है थ्री एट। तो यहाँ पर हो जाएगा three eight is shaded. Okay, तो ये हो गया रीडिंग एंड राइटिंग fractions.